नमस्कार दोस्तों, एफएल इंडिया इसके क्वार्टर वन के नंबर्स आ चुके हैं। और देखिए एफएल इंडिया में सबसे पहले स्टैंड अलोन नंबर की चर्चा करूंगा, फिर इसमें जो दो सेगमेंट होते हैं दोस्तों आप कह सकते हैं उसकी चर्चा करेंगे, फिर कंसोलिडेटेड नंबर के साथ आखिरी में ये चर्चा करेंगे कि इंडिया के अंदर और आउटसाइड इंडिया किस तरह से कंपनी ने बिजनेस किया है। तो एक एक चीज़ में चर्चा होगी दोस्तों। और देखिए मैं ऐसा इसलिए करता हूँ क्योंकि कई बार ये आप कह सकते हैं comment मैंने पढ़ा है और इवन आप कह सकते हैं सीरियस इन्वेस्टर मेंबर्स ग्रुप में भी आया था कि जब भी आप करते हैं तो दोनों को एक बार पढ़ दिया कीजिए, क्योंकि देखिए जब मैं एनालिसिस किसी करता हूँ तो वो सीनियर्स इन्वेस्टर ग्रुप में लेकर के ही आता हूँ मैं पूरी तरह से। तो यहाँ पे जो दोनों ही नंबर है उसकी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं रिजल्ट की तरफ। और जैसा कि सबसे पहले दिख रहा है दोस्तों नंबर्स मिलियन में है। सबसे पहले भाई साहब income, revenue from contracts with customer, इस बार कंपनी का है 137 करोड़ का, जो पिछले क्वार्टर में 136.5 करोड़ था और एक साल पहले दोस्तों 105.1 था, यानी ईयर ऑन ईयर एक डिसेंट जंप है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर कह सकते हैं फ्लैट से नंबर्स हैं। बात करें अदर इनकम की तो इस बार पाँच सवा पाँच करोड़ की है, जो पिछले क्वार्टर में 7 करोड़ थी। एक साल पहले देखेंगे तो 3.6 करोड़। और जब आप इन दोनों को ही मिला लेंगे दोस्तों टोटल इनकम कंपनी की निकल के आएगी 142.5 करोड़, जो पिछले क्वार्टर में ना दोस्तों 143.5 करोड़ थी और एक साल पहले 108.7 करोड़ रुपए थी दोस्तों, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं खर्चों की, एक्सपेंसेस की। तो सबसे पहले आता है इन्वेंट्री और डेटा कॉस्ट 89.9, आप ऑलमोस्ट 90 करोड़ कह सकते हो उसको, जो पिछले क्वार्टर में 84.3 थी और एक साल पहले 65.7 करोड़। तो year on year inventory data cost में आपको जंप साफ देखने को मिल रहा है। लेकिन भाई आप जब आपका बिजनेस इतना बढ़ा है साल दर साल में तो इन्वेंट्री और डेटा कॉस्ट में भी आपको बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस ये 12.5 करोड़ इस बार आया है, जो पिछले क्वार्टर में 11.8 करोड़ था और एक साल पहले 11.7, तो मोर और लेस सेम है। साल दर साल में जो आप कह सकते हैं थोड़ी बहुत बढ़ोतरी होनी चाहिए। मुझे तो लगता है दोस्तों उस प्रपोर्शन में भी ये कम है दोस्तों, ठीक है। अब आप देखते हैं क्या अदर एक्सपेंसेस 17 करोड़ रुपीस का खर्चा है, जो पिछले क्वार्टर में आप देखेंगे 18 करोड़ था, एक साल पहले 15.3 करोड़। आप इन दोनों को ही जोड़ लेंगे ना तो टोटल खर्चा निकल के आएगा 121.5 करोड़, जो पिछले क्वार्टर में 116.3 करोड़ था और एक साल पहले 94.6 करोड़ रुपीस थे। आप इन सबको जोड़ लें तो आप कह सकते जोड़ लिए तो ये आया। और अब इसके बाद आप प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे ना, 20.9, 21 करोड़ का प्रॉफिट है, जो पिछले क्वार्टर में 27.4 करोड़ था, यानी यहां गिरावट है। और एक साल पहले चौदह दशमलव आप कह सकते हैं चौदह करोड़ रुपए थी। तो वहां से आप देख सकते हैं कि एक काफी अच्छा जंप साल दर साल में आपको स्टॉक दिखाएगा, ठीक है। और अब देखते हैं भाई कि टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम कंपनी की क्या आई है, तो इसके लिए हमको नीचे जाना पड़ेगा और देखते हैं total comprehensive income for the period.
तो ये पंद्रह, साढ़े पंद्रह करोड़ रुपए है, जो पिछले क्वार्टर में बीस दशमलव तीन करोड़ थी और एक साल पहले दस दशमलव दो करोड़ रुपए दोस्तों, ठीक है। तो साल दर साल में तो मैं पहले ही कहा कि काफ़ी अच्छा जंप है। ईपीएस भी देखेंगे तो आपको यहाँ साफ साफ बढ़ोतरी साल दर साल में क्वार्टर ऑन क्वार्टर में देखने को साफ मिलेगी। अब ये तो बात होगी स्टैंड अलोन में, इस पे थोड़ा सा चर्चा करते हैं सेगमेंट वाइज किस तरह से बिजनेस हुआ है। तो देखिए इसके लिए नीचे चलते हैं और आप देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले कंज्यूमर प्लेटफॉर्म क्या किया है। 134 करोड़ रुपीस का बिजनेस हुआ है दोस्तों, जो पिछले क्वार्टर में 132 करोड़ था, एक साल पहले ये मात्र 102 करोड़। तो कंज्यूमर प्लेटफॉर्म में ईयर ऑन ईयर में जंप है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी आप कह सकते हैं फ्लैट टू पॉजिटिव नंबर रहे हैं। हाँ, एंटरप्राइज प्लेटफॉर्म आप देखेंगे ना तो जहां एक क्वार्टर पहले ये 4 करोड़ था, वो घट के मात्र दो दशमलव मात्र दो दशमलव आठ करोड़ हो गई है और एक साल पहले ये 3 करोड़ थी, ठीक है। ये कारण है दोस्तों। तो भाई ये क्या चीजें हो गई, ये हो गई सेगमेंट वाइज, ठीक है। अब आप देखें कि भाई रेवेन्यू कैसे आया है, ठीक है। आप सेगमेंट में रिजल्ट हो गया ये, ठीक। अब नीचे चलते हैं और बात कर लेते हैं कंसोलिडेटेड नंबर्स की। वन सेकेंड, आप यहाँ पे पाएंगे कंसोलिडेटेड नंबर्स। तो स्टैंड अलोन की जगह स्टैंड अलोन के समान ही यहाँ पे भी मिलियंस में नंबर है। सबसे पहले revenue from contract with customer 406 crore रुपए हैं दोस्तों, जो पिछले क्वार्टर में 355.8 करोड़ थे, आप 356 करोड़ कह सकते हैं मोर और लेस, और एक साल पहले 374 करोड़ थे। अदर इनकम देखेंगे 9.8 यानी ऑलमोस्ट 10 करोड़, जो पिछले क्वार्टर में 17.5 करोड़ थे और एक साल पहले दोस्तों 7 करोड़ थे। आप इन दोनों को जोड़ लें, टोटल इनकम निकल के आएगा दोस्तों 416.4 करोड़, जो पिछले क्वार्टर में 373 करोड़ था और एक साल पहले 354 पॉइंट यानी 355 करोड़। तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों में ही आपको जंप देखने को मिल रहा है। अब अब क्या बात करेंगे एक्सपेंसेस की। इन्वेंट्री और डेटा कॉस्ट 248.2 करोड़ है, जो पिछले क्वार्टर में 216.3 करोड़ थी, एक साल पहले 219.8 यानी 220 करोड़ आप कह सकते हैं। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस जो एक बहुत बड़ा खर्चा होता है दोस्तों, ये 56 करोड़ है, जो पिछले क्वार्टर में 49.3 करोड़ था और एक साल पहले 43.1 करोड़। बात कर लेते हैं अदर एक्सपेंसेस की, तो ये इस बार 24 करोड़ के रहे हैं, जो पिछले क्वार्टर में 21 करोड़ था और एक साल पहले 15.8 यानी लगभग 16 करोड़ थे दोस्तों। आप इन सबको जोड़ लें तो टोटल खर्चा यानी टोटल एक्सपेंस निकल के आएगा 346.3 करोड़, जो पिछले क्वार्टर में 303 करोड़ था और एक साल पहले 290 करोड़। और यही कारण है कि जब हम अब आखिरी में चलते हैं और सीधा बात कर लेते हैं भाई कि टोटल, टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम क्या रही है, तो देखिए total comprehensive income for the period company के निकल के आई है दोस्तों फॉर द ईयर 62 करोड़ रुपीस, जो पिछले क्वार्टर में 61.6 थी, लगभग फ्लैट है दोस्तों, लगभग सेम है। और एक साल पहले ये 77 करोड़ थी, ये कंसोलिडेटेड नंबर है दोस्तों, 77 करोड़ रुपए थी, ठीक है। अब इसको लेकर के चलते हैं, क्योंकि देखिए ये बिजनेस के कारण नहीं, कुछ टैक्सेशन के बीच में होगी, उसके कारण रीजन होगा। रीजन अगर मैं इसको एक्सप्लेन किया दोस्तों सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप में तो बताऊंगा। अब बात कर लेते हैं किस चीज़ की भैया, ईपीएस की, ठीक है। ईपीएस क्या रहे हैं, ईपीएस रहे हैं डाइल्यूटेड देखेंगे 4.68 से बढ़ के 4.97, और एक साल पहले जो 4.13 से उससे बढ़ के 4.97 दोस्तों, ठीक है। अब इसमें इंडिया और आउटसाइड इंडिया क्या हाल है, तो देखिए बात करें इंडिया और आउटसाइड इंडिया की, तो आपको यहाँ दिखेगा इंडिया में सेगमेंट वाइज रेवेन्यू क्या रहा है 137 करोड़, जो पिछले क्वार्टर में 136, 136 करोड़ था और एक साल पहले 105 करोड़ रुपए था दोस्तों। अब आउटसाइड इंडिया क्या हाल है, 276 करोड़ रुपीस है दोस्तों, जो पिछले क्वार्टर में आप देखेंगे 226 थी, तो आउटसाइड इंडिया में बिजनेस बढ़ता दिखाई दिया है और एक साल पहले से देखेंगे तो भी आपको इंडिया में के बाहर बढ़ता दिखाई देगा। और देखिए साल दर साल में तो चाहे भारत हो या आउटसाइड भारत हो, आपको दोनों में ही जंप देखने को मिल रहा होगा रेवेन्यू में दोस्तों। और इन टोटलिटी में भी आप देखेंगे तो फिर ओवरऑल आपको जंप देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो ये था दोस्तों छोटा सा एनालिसिस था जो आपके साथ एफएल इंडिया के लिए करना था। इसकी अगर आप कह सकते हैं, आप चाहते हैं कि इसके ऊपर कंप्लीट एनालिसिस लाऊं, आप कह सकते हैं comment कर दीजिएगा, और या सीरियस इन्वेस्टर ग्रुप की अगर आप कह सकते हैं डिमांड होती है तो इसको वहां पर एक कंप्लीट एनालिसिस दोस्तों, प्लस जो मीडिया और इन्वेस्टर जो प्रेजेंटेशन रिलीज होती है उससे पेश करने की कोशिश करूंगा दोस्तों। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल में नए, नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आप ऐसा करेंगे बहुत मोटिवेशन मिलती है। तो ये इस वीडियो का अंत है दोस्तों, जय हिंद।